मैं इस संदर्भ में आपसे ये कहूँगा कि ये जो हमारा नया वर्ष जो है विक्रमी संवत्सर कालयुक्त नाम संवत्सर प्रारंभ हुआ है, इसके राजा जो हैं वो मंगल हैं और इसके मंत्री जो हैं वो शनि हैं। अब आप जानते हैं कि शनि के मंगल जो हैं, भौम जो हैं ये शत्रु हैं और भौम के शनि जो हैं वो शत्रु हैं। दोनों परस्पर विरोधी ग्रह हैं और ये राजा और मंत्री हैं, क्योंकि सारा का सारा जितनी भी सरकार होती है राजा के ऊपर और मंत्री के ऊपर बड़ा निर्भर करती है। इसलिए यह दोनों विरोधी हैं और दोनों विरोधी होने के कारण से यह वर्ष जो है ये इसमें कुछ थोड़ा सा ये करेंगे, क्योंकि जनता में विक्षोभ भी पैदा होगा, प्राकृतिक प्रकोप भी पैदा होंगे और ये भूमि जो है पहाड़ जो है उनका स्खलन भी किसी प्रकार से हो सकता है। और युद्ध दऊ शनि माहे यौ तथा दुर्भिक्ष कारको, शनि और मंगल जो हैं यदि ये दोनों राजा और मंत्री होते हैं तो युद्ध को देने वाले होते हैं। इसलिए युद्ध की संभावनाएं जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ेंगी बुद्ध और गर्मी का प्रकोप बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि मंगल जो हैं अंगारक हैं, कुज हैं, भौम हैं, लोहितांग हैं, महिषसुत हैं, तो ये मंगल के कारण से गर्मी का प्रकोप भी बहुत ज़्यादा होगा। और शनि महाराज जो हैं ये उसमें ये उसमें काल हैं, दंडधर हैं, बेवस्वत हैं, अंतक हैं और इस प्रकार से इन तो दोनों जो हैं वो आपस में अपने अपने आप में बहुत शक्तिशाली हैं। और शक्तिशाली होते हुए ये क्या करेंगे कि जनता में कुछ थोड़ा सा बेमनस पैदा करेंगे, प्राकृतिक प्रकोप, भूकंप आदि की स्थिति भी बन सकती है। और राजा लोग जो हैं वो एक दूसरे की बात कम मान करके अपने अपने मन के मुताबिक एक दूसरे पर आक्रमण करने का विचार करेंगे। और यद्यपि हमारा भारतवर्ष जो है, हमारे भारतवर्ष में भी इस प्रकार के ग्रहों की स्थिति जो है वो बनती है, लेकिन भारतवर्ष के लिए यह निश्चित है कि भारतवर्ष का विश्व गुरुत्व जो है वो प्रायः बना रहेगा और उसमें कोई किसी प्रकार की परेशानी नहीं आएगी। लेकिन शनि और मंगल दोनों विपरीत हैं, विरुद्ध हैं और ये युद्ध के प्रति भी इशारा करते हैं। और ये केवल हमारे भारतवर्ष के लिए नहीं, दूसरे जो राष्ट्र हैं, दूसरे राष्ट्रों के प्रति भी ये अपना जो इनका अशुभ होगा वो उसको प्रसार करें। इसलिए हम सब लोगों को ये चाहिए, हम सभी भक्तों को ये चाहिए कि नवरात्र में हम जो उपासना कर रहे हैं तो ये भौम की शांति के लिए और शनि की शांति के लिए, इनके द्वारा होने वाले जो अरिष्ट हैं उन अरिष्टों को दूर करने के लिए भगवती माँ से और अन्यान्य जितने भी हमारे देवता हैं उन देवताओं से, देवताओं के आगे हमें प्रार्थना करनी चाहिए कि इन ग्रहों के द्वारा होने वाले जो अरिष्ट हैं वो अरिष्ट ना हों और हमारा जो ये एक समूचा विश्व जो है वो दिन प्रतिदिन अग्रसर हो। अब मैं आपसे ये कहूँगा कि अब मैं केवल नवरात्र के विषय में बहुत संक्षिप्त रूप में आपको बतलाने जा रहा हूँ, क्योंकि समय का अभाव होने के कारण से आ, मैं थोड़ा आपसे इतना ज़्यादा नहीं कह पाऊँगा। लेकिन ये है कि कल से जो नवरात्र हमारा प्रारंभ हुआ है, नवरात्र की विधि, उसका प्रक्रम, उसका यवांकुर आरोपण और ये सारा कुछ मैंने आपको बतला दिया है। अब बात आती है सिर्फ प्रथम नवरात्र की। और प्रथम नवरात्र यद्यपि भगवती माँ के असंख्य रूप हैं, उन असंख्य रूपों में कल का जो नवरात्र अर्थात जो प्रथम ये शैलपुत्री का जो नवरात्र है, ये प्रथम नवरात्र है। और ये प्रथम नवरात्र में शैलपुत्री जो है वो क्या है, एक वृषभ वाहिनी है, वृषभ पर चढ़ी हुई है। संकेत देती है कि वृषभ पर चढ़ करके भगवती वैष्णवी जो है वो प्रथम नवरात्र में जब अपना पूजा के लिए पूजा से प्रसन्न होती है तो भक्तों की मनोभिलषित कामनाओं को पूर्ण करती है। और यह शैलपुत्री जो है ये अपने पूर्व जन्म में ये राजा दक्ष प्रजापति के घर में उत्पन्न हुई थी और उनका नाम उस समय सती था। और सती का विवाह भी शंकर भगवान से ही हुआ था। और ये एक बार ऐसा हुआ कि दक्ष प्रजापति जो हैं ये यज्ञ करने लगे और यज्ञ में जितने भी देवता हैं सभी देवताओं को इन्होंने आमंत्रित किया और लेकिन शंकर भगवान को वहाँ पर नहीं बुलाया। उधर से ये सती जो है शंकर भगवान को कहने लगी कि महाराज मेरे पिताजी यज्ञ कर रहे हैं और उस यज्ञ में मैं जाना चाहती हूँ। तो शंकर भगवान ने कहा हमें कोई निमंत्रण पत्र प्राप्त नहीं हुआ है, इसलिए बिना निमंत्रण के हमें वहाँ पर जाना उचित नहीं है। और लेकिन फिर भी अपने पिता के घर में इस प्रकार का ऐसा उत्सव हो रहा था और सती के मन में बहुत उत्सुकता हुई जाने की। उन्होंने फिर भगवान शंकर को कहा, उन्होंने कहा ठीक है आप जाना ही चाहती हो तो जाओ। और जब सती वहाँ पर अपने पिता के घर में गई और यज्ञ की विधि जो है वो आगे उनको देखा, यज्ञ की जब उत्सव जो है उसको सब प्रकार को देखा तो सभी देवताओं के लिए वहाँ पर आसन लगे हुए हैं, शंकर भगवान के लिए कोई आसन नहीं लगा हुआ है। और उसके बाद जब गई तो बहनों ने भी बड़े एक ऐसे ऊपर के मन से उसको बुला दिया, जब दूसरे लोगों ने भी, एक माँ जो मैना थी उन्होंने उसको बड़ी अच्छी तरीके से बुलाया। लेकिन उसके मन में बड़ा विक्षोभ हुआ कि ये यज्ञ हो रहा है, मेरे पिता दक्ष प्रजापति जो है वो यज्ञ कर रहे हैं और मेरे पति को शंकर भगवान को जहाँ पर नहीं बुलाया, ये मेरे पति का अपमान है और मैं ये यज्ञ विध्वंस कर दूंगी। तो उस सती ने अपने एक योग बल से एक अपने उस यज्ञ को विध्वंस किया और अपने आप को उसने भस्म कर दिया। उसके बाद शंकर भगवान को जब इस प्रकार की एक विचित्र घटना की जानकारी हुई और शंकर भगवान को पता चला कि सती जो है वो इस प्रकार अपने शरीर को उसने भस्म कर दिया है, तो शंकर भगवान ने जो उनके गण हैं और वीरभद्रादि जो गण हैं उन गणों को वहाँ पर भेजा और उन्होंने कहा भी जाओ और दक्ष प्रजापति का पूरा यज्ञ जो है वो नष्ट भ्रष्ट कर दो। तो गण, शंकर भगवान के गण गए और गण जा कर के उन्होंने उस यज्ञ को समाप्त किया, नष्ट कर दिया। उसके बाद शंकर भगवान ने गणों को कहा कि आपने मेरी आज्ञा के अनुसार उस यज्ञ को समाप्त कर दिया, सबसे पहले मेरी पूजा से पहले सबसे पहले आपकी पूजा होगी। इसलिए आप जानते हैं कि शंकर भगवान का कोई महायज्ञ हो, अति महा महारुद्र यज्ञ हो या रुद्र यज्ञ हो, उस यज्ञ में सबसे पहले शंकर भगवान के पूजन से पहले पांच वीरभद्रों की पूजा होती है और उसके बाद शंकर भगवान की पूजा होती है। तब से लेकर के उनकी पूजा पहले और शंकर भगवान की बाद में होती है। और यह उसके बाद अगले जन्म में जो सती है, सती ने हिमालय के घर पुत्री के रूप में जन्म लिया और उस समय इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। और शैलपुत्री, शैल कहते हैं पर्वत को और पुत्री कहते हैं पहाड़ को, तो पर्वत की पुत्री होने के कारण से इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। इनका वाहन जो है वो वृषभ है और वृषभ पर आसीन होकर के ये अपने भक्तों की मनोभिलाषित कामनाओं को पूर्ण करती हैं। और ये जो भक्तजन जो माता के दिन रात आराधना करने वाले जो लोग हैं वो आ, हमारे आराधना के छह चक्र होते हैं: मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्ध और आज्ञा। उसके बाद सहस्रार चक्र होता है अलग से। तो आज्ञा चक्र तक ये मतलब जो भक्तजन जो हैं वो प्रथम नवरात्र से लेकर से क्रम से वो आगे बढ़ेंगे। और ये प्रथम नवरात्र के दिन जो भक्तजन जो हैं वो उस मूलाधार में, मूलाधार चक्र में अपने मन की अवस्थिति कर करके माँ की आराधना करते हैं। और ये आराधना उन भक्तों के लिए एक विशेष फलदायिनी हो और सभी जो जनता माता के जो भक्त हैं वो उनके लिए और तथा पूरे विश्व के लिए, पूरे, क्योंकि माँ भगवती जगत जननी जगदम्बा जो है ये पूरे विश्व की जननी है। पूरे विश्व में चाहे कोई भी किसी प्रकार का भी व्यक्ति हो, माँ माँ ही होती है। आपने पढ़ा होगा कि कुपुत्रो जायेत क्वचिदपि कुमाता न भवति। पुत्र कुपुत्र हो सकता है, माता कभी भी कुमाता नहीं हो सकती। इसलिए आज भी माता जो है अपने हृदय में ये इस प्रकार आप सबको आशीर्वाद देती हुई ये जरूर दिल में विचार करती है कि और आपको ये उपदेश भी देती है, आपके मन के भावनाओं को उजागर करती है कि मेरे बच्चे आपस में लड़ें, आपस में एक दूसरे के साथ द्वेष करें, आपस में इस प्रकार।